श्री हरि। यह लेख पेज नंबर निन्यानवे पृष्ठ संख्या तिहत्तर से सतहत्तर तक से लिया गया है। हर समय मनुष्य भगवान को याद रख सकता है। प्रवचन नंबर चौदह, Swargashram वट वृक्ष। Gita जी के नौवें अध्याय के दूसरे श्लोक में भगवान कहते हैं, यह ज्ञान सब विद्याओं का राजा तथा सब गोपनीयों का भी राजा एवं अति पवित्र, उत्तम, प्रत्यक्ष फल वाला और धर्मयुक्त है। साधन करने को बड़ा सुगम और अविनाशी है। करने में भी सुगम, फिर क्यों नहीं करते? श्रद्धा नहीं है। भगवान Gita जी के नौवें अध्याय के तीसरे श्लोक में कहते हैं, हे परंतप, इस धर्म में जिन पुरुषों की श्रद्धा नहीं है, वह मेरे को न प्राप्त होकर मृत्यु रूप संसार सागर में भटकता है। जैसे समुद्र में कितनी बूंदों की संख्या है कोई नहीं बता सकता, इसी प्रकार यह संसार मृत्यु का सागर है। इसमें कितनी बार जन्मना मरना होगा, इसकी संख्या बताई नहीं जा सकती। जीव असंख्यों बरसों से घूमता हुआ आ रहा है, फिर वहीं जाने को तैयार है। जीव की इस संसार चक्र में समाप्ति है ही नहीं, सिर्फ परमात्मा की प्राप्ति से ही समाप्ति है। भावी में इतना भारी जो दुख है, इस पर विश्वास ही नहीं है। साधु महात्मा रोते तो नहीं हैं, किंतु रोने की माफिक पश्चाताप करते हैं कि इनकी क्या दशा होगी। भगवान भी कह रहे हैं, परम गति को न पाकर संसार में चक्र लगाओगे। क्या प्राप्ति की संभावना थी? अप्राप्ता तो निषेध किया नहीं जाता। वास्तव में मनुष्य का भगवत प्राप्ति में जन्म सिद्ध अधिकार है। जिस प्रकार राज्य पर राजा के लड़के का जन्म सिद्ध अधिकार है, इसी प्रकार मनुष्य मात्र का परमात्मा की प्राप्ति पर जन्म सिद्ध अधिकार है। परंतु यह मूर्ख ठुकराता है। भगवान हमारे मस्तक पर हाथ रखते हैं और हम उसे दूर करते हैं। जो लड़का नालायक हो जाता है, राजा बिना इच्छा भी उसे निकाल देता है। भगवान कहते हैं, बिना श्रद्धा के यह दशा हो रही है।
वह श्रद्धा भगवान के गुण प्रभाव जानने से हो सकती है, नहीं तो बड़ी दुर्दशा है। सोचो तो सही, दुनिया के लोगों की क्या दशा होगी। जिस शरीर में नौ द्वार हैं, इसमें प्राण ठहरे हुए हैं, यही आश्चर्य है। प्राण निकल जाना, इसमें क्या आश्चर्य है। राजा युधिष्ठिर ने बताया है, लोग मर रहे हैं, फिर भी लोग अपनी मृत्यु नहीं देखते, यही आश्चर्य है। हम लोगों को विचार करना चाहिए कि हर समय मृत्यु तैयार है, फिर भी हम लोग ऐश्वर्य और धन बढ़ा रहे हैं। यह नहीं सोचते आज यदि मृत्यु हो जावे तो इससे क्या संबंध है। सब मतलब के मित्र हैं। श्री रामचरितमानस के किष्किंधा कांड के बारहवें दोहे के पहली चौपाई में आया है, सुर नर मुनि सबके यह रीति, स्वार्थ लागी करही सब प्रीति। अर्थ, देवता, मनुष्य और मुनि सबकी यह रीति है कि स्वार्थ के लिए ही सब प्रीति करते हैं। यदि यह बात सोचो तो मूर्खता प्रतीत होती है कि शरीर को यदि खूब पाला पोसा तो क्या हुआ, पांच सेर वजन ज्यादा हो गया तो उठाने वाले को तकलीफ ही होगी, जलकर खाक हो जाएगा। इस शरीर की कोई चीज काम नहीं आती। यह हमारे अधिकार की बात नहीं है कि हम न मरे। न वहां सिफारिश चलती है, न अपील चलती है। वारंट वहां से कट गया, सिपाही यानी यमदूत आकर पकड़ना बाकी है। यह कैसी मूर्खता है, जैसे सांप के मुख में पड़ा हुआ मेंढक मच्छर खाने की इच्छा करता है, इसी प्रकार काल ताक रहा है, जैसे बिल्ली चूहे के ऊपर ताक रही है। चूहा तो बच सकता है, परंतु अपने बचने की आशा ही नहीं है। ऐसी परिस्थिति में पूछें तो हाय रुपया हाय रुपया करते हैं। इस रुपए का करेगा क्या? तेरे पास पांच हजार रुपया है तो भी उतना ही अन्न खाता है, पांच करोड़ होगा तब भी उतना ही। क्या तुम रुपयों का उपभोग कर सकोगे? सब छोड़ छोड़ कर जा रहे हैं, यही दशा हमारी होगी।
इसलिए हमें वह काम करना चाहिए जिससे हम सदा के लिए सुखी हो जावे। वह चीज इस मनुष्य शरीर में ही प्राप्त हो सकती है। वह ऐसा आनंद है जो पूर्ण है, जिसका विनाश नहीं हो सकता। वह आनंद इसी मनुष्य शरीर में मिल सकता है। वह प्राप्त है, फिर विलंब क्यों? यही मूर्खता है। क्षणिक शांति मिलती है, उसके लिए तो जिसका मुख देखने का धर्म नहीं उसकी गुलामी करता है, और जिसके दर्शन से कल्याण हो जाए उसके लिए एक मिनट भी नहीं। कारण क्या? मूर्खता है। दुनिया में जितना शहद खर्च होता है, किसका परिश्रम है? मक्खियों का। मक्खियों का तो केवल परिश्रम है, यानी शहद को खाते कोई और ही हैं। इसी प्रकार हम रुपया इकट्ठा करते हैं, परिश्रम तो हमको होता है, उपभोग करेंगे दूसरे। इसलिए हमें ऐसे आनंद की चेष्टा करनी चाहिए जो सदा के लिए हो। असली आनंद परमात्मा है, यह नित्य वस्तु है। सांसारिक आनंद है वह उस असली प्रतिबिंब का चिलका है, उसे क्या पकड़ना। सांसारिक सुख तो किसी प्रकार रहने का ही नहीं। परमात्मा का स्वरूप सूर्य के समान है, उसको पकड़ना चाहिए। और इस मनुष्य शरीर में यह बड़ा भारी मौका है। मनुष्य से बढ़कर कोई भी योनि नहीं है और कलयुग से बढ़कर काल नहीं। सतयुग में दस हजार वर्ष तपस्या करने से जो कार्य की सिद्धि नहीं होती थी, आज क्षण में ही, मिनटों में ही वह काम हो सकता है। यह ईश्वर की कृपा है। सिद्धांत विचार कर देखें तो सब धर्म अधूरे हैं। यह वैदिक सनातन धर्म अनादि है, नित्य है। दूसरे धर्म कोई दो हजार वर्ष पुराने हैं, कोई चार हजार वर्ष से हैं। इस वैदिक सनातन धर्म में हमारा जन्म हुआ, फिर भी विलंब होना और दो अक्षर का ज्ञान भी है। समय समय पर सत्संग की चर्चा, फिर भी अपना उद्धार नहीं होवे तो फिर रोना ही बड़ा है, यानी रोना ही पड़ेगा। रोवो। भगवान की प्राप्ति नहीं होने में प्रारब्ध का नाम लेना भी झूठा ही है, क्योंकि यह भगवत प्राप्ति तो प्रयत्न साध्य है, प्रयत्न भगवत कृपा साध्य है और वह भगवत कृपा प्राप्त है।
भगवान की दया है, यह तो यही बात रही है कि भगवान की प्राप्ति होगी। भरत जी महाराज जैसे श्री रामचरित्र मानस के उत्तरकांड के पहले दोहे की छठी चौपाई में कह रहे हैं, जन अवगुण प्रभु मान न काओ, दीन बंधु अति मृदुल स्वभाव। अर्थ, परंतु आशा इतनी ही है कि प्रभु सेवक का अवगुण कभी नहीं मानते। वे दीन बंधु हैं और अत्यंत ही कोमल स्वभाव के हैं। जन जो हैं, इनके दोष की तरफ भगवान देखते ही नहीं, क्योंकि वे बड़े दयालु हैं। फिर श्री रामचरितमानस के उत्तरकांड के पहले दोहे के सातवें चौपाई में कहते हैं, मोरे जिय भरोस दृढ़ सोई, मिल ही राम सगुन शुभ होई। भरत जी कहते हैं, मेरे मन में दृढ़ विश्वास है कि भगवान मिलेंगे, वे अपने दासों के दोषों की ओर देखते ही नहीं। भरत जी ने पूर्व में श्री रामचरित्र मानस के उत्तरकांड के पहले दोहे के पांचवें चौपाई में कहा है, क्यों करनी समुझे प्रभु मोरी, नहीं निस्तार कल्प सतकोरी। यदि मेरी करनी की ओर ध्यान दें तो सौ कल्प में भी उद्धार होने का रास्ता नहीं है। हमारे भी पापों की तरफ देखें तो क्या करोड़ों जन्मों में भी उद्धार हो सकता है? परंतु भगवान के वहां तो ऐसा कानून है, भगवान इस तरफ देखते ही नहीं, सब भुला देते हैं। दूसरी बात है, भरत जी को सगुन अच्छे होते हैं, दाहिनी भुजा फड़कती है। अपने यहां सगुन यह है कि उत्तम जाति, उत्तम देश, उत्तम धर्म में अपना जन्म हुआ है, लक्षण अच्छे हैं, इस पर भी क्यों नहीं विश्वास करना चाहिए कि हमें भगवान मिलेंगे। यदि कहो हमें तो खाने पीने यानी शरीर के पोषण की चिंता है, तो यह तो मूर्खता है। जब कुत्ते भी जीते हैं, उनके न व्यवसाय हैं, न आढ़त, न दलाली का काम है, फिर वे भी जीते ही हैं। हम लोग तो बोल भी सकते हैं और सब कुछ कर सकते हैं, फिर इस बात के लिए क्या चिंता? यह तो मामूली बात है, जीने की क्या चिंता है? यह बात सोचकर हम लोग परमात्मा की प्राप्ति के साधन में लग जाएं तो थोड़े समय में ही परमात्मा मिल सकते हैं।
जिस दिन हम मरेंगे यह सब यहीं धरा रह जाएगा। अपने पिता पितामह चले गए, लाखों रुपए अपने पास में हैं, उनसे उनको क्या लाभ मिल सकता है? यही दशा हमारी होने वाली है। ध्यान देना चाहिए, अनंत जीव हैं। कुत्ते, गधे, कीट पतंग सब चक्कर में चढ़े हुए हैं। इस चक्कर से निकलने का उपाय इस घोर कलिकाल में परमात्मा की प्राप्ति है। पतंगे दीप में जल रहे हैं, दूसरे पतंगे भी उसी में आकर पड़ते हैं। ऐसी ही दशा मनुष्य की हो रही है। भोगों में फंसे हैं, नतीजा भी मिल रहा है। कितनी मूर्खता की बात है। तुच्छ गंदी चीजों में मनुष्य जीवन खर्च कर मृत्यु का शिकार बन जाना, और दूसरी तरफ कितना आनंद है। चाहे इस शरीर को आग में जला दो, चाहे बोटी बोटी काट डालो, उसके आनंद में कभी कमी नहीं आती। Gita जी के दूसरे अध्याय के बीसवें श्लोक में आता है, न हन्यते हन्याने शरीरे। आत्मा जो है वह न जन्मता है न मरता है, वह अज है, शाश्वत है। फिर यह बात आई कि खूब तत्परता से ईश्वर की भक्ति करनी चाहिए, फिर भी तत्परता से साधन क्यों नहीं होता? विश्वास नहीं है। प्रश्न, विश्वास कैसे हो? उत्तर, साधन करें, प्रत्यक्ष फल हो तो आप ही विश्वास हो जाता है। साधन भी सुगम है, जब करें तो क्या कोई परिश्रम होता है? हर समय मनुष्य भगवान को याद रख सकता है। भगवान में प्रीति नहीं है। प्रीति क्यों नहीं है? विश्वास नहीं है। विश्वास करना चाहिए। किसान लोग विश्वास करके ही तो अनाज मिट्टी में मिला देते हैं। इसी प्रकार हमें हमारे इस सुख को ठुकरा देना चाहिए और असली सुख के लिए प्रयत्न करना चाहिए। संसार के भोग पदार्थ तो दुख रूप ही हैं। नारायण नारायण नारायण, श्रीमन नारायण नारायण।
नारायण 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 श्रीमन्नारायण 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 नारायण नारायण नारायण। आनंदमय आनंदमय पूर्ण आनंद, अपार आनंद, शांत आनंद, घन आनंद, अचल आनंद, ध्रुव आनंद, नित्यानंद, बोधस्वरूप आनंद, ज्ञान स्वरूप आनंद, आनंद ही आनंद, आनंद ही आनंद, शांति शांति शांति।